रिसेंटली आपने बहुत सारे वीडियोस में देखा होगा iim pass out या फिर कोई भी premier B school pass out बंदा या बंदी जॉब छोड़ देते हैं and then they put up a video saying that I left the job, corporate pressure, dark side of corporate culture and everything. In this video we are going to decode कि एग्जैक्टली होता क्या है, प्रोज एंड कॉन्स या फिर फ्लिप साइड, जो भी कहना है कह लो, लेकिन इस वीडियो में आपको क्लैरिटी आ जाएगी। बहुत ही क्विक वीडियो है इसलिए समझ लो। फर्स्ट ऑफ ऑल MBA करने की ठान ली तो ये बात तो समझ लो कि MBA करने के बाद जो आपको सैलरी मिलने वाली है, अच्छे बी स्कूल से किया तो बहुत अच्छी सैलरी मिलेगी, उतना प्रेशर भी होगा, उतनी एक्सपेक्टेशंस भी होगी and they will squeeze the complete juice out of you. ठीक है, ये तो आपको पता है, लेकिन ये फेज में जब आप जाते हो तो कंप्लीटली कंडीशन अलग होती है। वर्चुअली सोचना एंड एक्चुअली वो लाइफ जीना, इसमें डिफरेंसेस होते हैं एंड इसकी वजह से फिर बाद में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये समझते हैं कि बंदा एक अपनी अच्छी जॉब क्विट क्यों करता है। दो रीजंस है, एक तो कंपनी या फिर आप खुद हो। कंपनी में कल्चर अच्छा नहीं है, ग्रोथ नहीं है, पॉलिटिक्स है, पता नहीं क्या करियर अपॉर्चुनिटीज आगे होने वाली है, ऐसे बहुत सारे रीजंस होते हैं जिसकी वजह से कंपनी इज लायबल या फिर company is the reason because of which बहुत सारे लोग जॉब छोड़ देते हैं, क्योंकि पता ही नहीं ना एग्जैक्टली क्या होगा and they are not able to match to the culture, pressure sustain नहीं कर पा रहे हैं या फिर डिलीवर करने के बाद भी, अच्छी परफॉर्मेंस देने के बाद भी ज़्यादा कुछ ग्रोथ नहीं है। डेफिनेटली ऐसे केस में कंपनी छोड़ना ही बेहतर होता है, क्योंकि टॉक्सिक कल्चर में अगर आप ग्रो करते हो तो खुद भी टॉक्सिक बन जाते हो and you start shedding the same light on others as well. ठीक है, अब बात करते हैं सेकेंड पहलू की, the other side of the coin, जो ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हो भी सकती है नहीं भी हो सकती है। अगर बंदे का स्किल सेट नहीं है, बंदा या बंदी स्किल सेट नहीं है, तो वो कभी फिगर आउट नहीं कर पाते कि ये जो प्रॉब्लम्स है या फिर प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स होती है उसको कैसे सॉल्व करें। द सेकेंड रीजन इज आप प्रेशर नहीं हैंडल कर पा रहे हो। स्किल सेट है लेकिन जो कंपनी में प्रेशर होता है परफॉर्म करने का, पीयर प्रेशर, ये सब चीज़ों को आप मैनेज नहीं कर पा रहे हो। अगर आप इंडिविजुअल कंट्रीब्यूटर हो तो अलग बात होती है, लेकिन अगर आप टीम लीड कर रहे हो, मोस्टली MBA करने के बाद आप टीम लीड कर रहे होंगे या फिर टीम का पार्ट होंगे, तो वो डायनामिक्स आप संभाल नहीं पाते। ठीक है, that is one thing. And एक ऐसा होता है ना कि uh, जब आप जॉब करना स्टार्ट कर देते हो, you know maturity नहीं होती, तो बहुत ही जल्द ऐसा लगने लगता है कि यार खुद का स्टार्टअप कर लेते हैं, खुद का कुछ आउटलेट स्टार्ट कर लेते हैं, कंटेंट क्रिएट कर लेते हैं। There are content creators out there जो डिप्रेशन में भी गए हैं, है ना। तो कंटेंट क्रिएट करना इतनी ईजी जर्नी नहीं होती। सो, ऐसे अल्टरनेट जर्नी स्टार्ट कर देते हैं या फिर पैसिव इनकम के पीछे भागने लगते हैं। सो देन वो जो एक्चुअल काम है कॉर्पोरेट वर्ल्ड में, जो आपके ऑफिस में आपको काम दिया गया है एंड ये चीज़ों को बैलेंस आउट नहीं कर पाते। तो ये दोनों रीजंस है प्राइमरी की कंपनी एंड आप खुद, जिसकी वजह से आप जॉब क्विट कर देते हो या फिर कंपनी आपको निकाल देती है परफॉर्मेंस बेसिस पे, या फिर रिसेशन चल रहा है तो ले ऑफ हो जाता है। ऐसे कंडीशन में अगर आप MBA एस्पायरेंट हो या फिर रिसेंटली आपने जॉब स्टार्ट किया है तो आपको ये समझना है कि नेगेटिविटी से दूर रहो। फर्स्ट ऑफ ऑल MBA करने की जिस दिन ठान ली थी उस दिन आपको पता होना चाहिए कि बहुत ज़्यादा प्रेशर होगा, कल्चर ऊपर नीचे हो सकता है। It is all about your skill set, the people management skills you have and you know कैसे आप परफॉर्म करते हो, ठीक है। अगर आपको एक लाख से ज़्यादा की सैलरी मिल रही है या फिर अच्छी सैलरी मिल रही है इन जनरल, तो कंपनी बहुत कुछ एक्सपेक्ट भी करती है। आपका रिएक्शन क्या होता है जब एक दिन आपकी मेड नहीं आती खाना बनाने या फिर जो भी काम होगा, ठीक है, या फिर कोई और भी पर्सन हो सकता है जो आपके लाइफ में कंट्रीब्यूट कर रहा है लेकिन वो नहीं आया टाइम पे, तो आपका गुस्सा होता है and that one day matters a lot. तो आप सोच के देखो कि आपको जितना सैलरी दिया जा रहा है उसमें कंपनी आपसे क्या क्या एक्सपेक्ट कर रही है। रेगुलर काम करो, लोगों को मैनेज करो, खुद को ग्रो करो, लीडरशिप दिखाओ, ये करो वो करो। सो एक्सपेक्टेशंस बहुत है, अगर आप वो मैच कर सकते हो तो definitely MBA is for you. या फिर इन जनरल कोई भी जॉब, जैसे जैसे आप हायरार्की में ऊपर जाते हो उतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ती जाती है, ठीक है, and lot depends on you. And uh, अगर आप नहीं हो तो कंपनी को वैसे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि कोई और बंदा हायर कर लेंगे, लेकिन अगर आपने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है तो कंपनी आपको रिटेन करने का पूरा ट्राई करती है, ठीक है। Money is not everything, things are changing, work life balance, you know overall culture कैसे, ये सब मैटर करने लगा है, क्योंकि at the end of the day you have to be at peace and अच्छा लगना चाहिए, है ना, जॉब करने के बाद, पैसा कमाने के बाद। And otherwise there is no use of doing MBA। इतना दो साल की सो uh, उसके पहले कैट के लिए प्रिपेयर करो या फिर कोई भी एंट्रेंस एग्जाम के लिए, and then at the end of the day you get such results जो बहुत डिमोटिवेटिंग होते हैं। खुद को स्ट्रॉन्ग रखो, माइंडसेट को स्ट्रॉन्ग रखो, you can definitely figure it out. इतने सारे लोगों ने फिगर आउट किया तो आप भी कर सकते हो, है ना। सो नेगेटिविटी से दूर रहो, स्टे स्ट्रॉन्ग। एंड अगर आपको कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी डिस्क्रिप्शन में आपको इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे, प्रोफाइल कैसे ग्रो करे, you know certifications क्या होते हैं, ये आपको टाइम है तो पढ़ लो, आपकी मदद की है। बाकी let me know in the comments और कौन से टॉपिक्स पे वीडियो आनी चाहिए। Thanks a lot for watching, stay connected and always keep that smile up.